नमस्कार, स्वागत है आपका CNews Bharat में। मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। 69,000 शिक्षक भर्ती मामले में हाईकोर्ट डबल बेंच के फैसले का पालन किए जाने और नियुक्ति की मांग को लेकर बेसिक शिक्षा निदेशालय के सामने धरने पर बैठे आरक्षित वर्ग अभ्यर्थियों को आज जबरन पुलिस प्रशासन ने इको गार्डन धरना स्थल भेज दिया। पुलिस प्रशासन ने उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा पुलिस आरक्षी भर्ती परीक्षा का हवाला देते हुए अभ्यर्थियों को एक विधिक नोटिस जारी किया और सुबह ही उनको बसों में भरकर इको गार्डन ले जाकर छोड़ दिया। आंदोलन का नेतृत्व कर रहे अमरेंद्र पटेल और विजय प्रताप व अन्य के नाम पर ये नोटिस जारी कर बेसिक शिक्षा निदेशालय पर धरना के चौथे दिन पुलिस प्रशासन ने आरक्षित वर्ग के शिक्षक अभ्यर्थियों को वहां से हटाकर बड़ी कार्यवाही की है। धरना प्रदर्शन का नेतृत्व कर रहे अमरेंद्र पटेल ने कहा कि पिछले 4 दिनों से हम लोग शांतिपूर्वक आंदोलन कर रहे हैं। किसी भी प्रकार का कहीं भी कोई अप्रिय बात या घटना नहीं हुई, फिर भी पुलिस हमें जबरदस्ती नोटिस जारी कर गार्डन भेज दिया है। उन्होंने कहा कि पुलिस प्रशासन दबाव बनाकर हमारे आंदोलन को कुचलना चाहती है, लेकिन हम डरने वाले नहीं हैं। जब तक हम आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को न्याय नहीं मिल जाता, हम अपनी मांग पर डटे रहेंगे। हम सभी अभ्यर्थी चाहते हैं सरकार हाईकोर्ट डबल बेंच के आदेश का पालन करे और हम सभी आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को न्याय देते हुए नियुक्ति करे। वहीं अभ्यर्थी विजय प्रताप ने कहा कि जिन अधिकारियों ने 69,000 शिक्षक भर्ती में धांधली की है, उन अधिकारियों को तत्काल प्रभाव से हटाया जाए और नए अधिकारियों को नियुक्ति कर आरक्षण नियमों का पालन करते हुए नई चयन सूची बनाई जाए।
दिन से लगातार बैठे हुए हैं, आज चौथा दिन है। सुप्रीम कोर्ट का मतलब डबल बेंच हाई कोर्ट का भी आदेश हम लोगों का, मुख्यमंत्री का भी आदेश हो गया, लेकिन ये भी अधिकारी हिला हवाली कर रहे हैं। आज 4 दिन हो गया, ये लोग एक नोटिस तक नहीं जारी, एक क्या जियो तक नहीं जारी किए कि हम लोगों का क्या कर रहे हैं। जब तक ये लोग कंफर्म नहीं, हम लोग जियो नहीं आ जाता, काउंसलिंग शेड्यूल नहीं जारी हो जाता, तब तक हम लोग यहीं बैठेंगे।
आपकी सरकार से क्या मांगे हैं इसको लेकर?
ये कर रहे हैं हम सरकार तो हमको न्याय दे दी, लेकिन अब अधिकारियों से कहना चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी हम लोगों का जियो जारी कर दें और हमारे लोगों का स्कूल आवंटन करवा दें, हम नियुक्ति पत्र दे दें, हम लोग चले जाएंगे यहाँ से।
हमारी मांगे हैं जो हमारा हाई कोर्ट ने जो आदेश दिया है 69,000 शिक्षक भर्ती में, हमारी मांग ये है कि उसका पालन किया जाए और हमें जल्द से जल्द नियुक्ति दी जाए। और क्योंकि इसमें जो है ना, सरकार ने पहले भी हमारी 6800 की लिस्ट निकाली थी, लेकिन उसमें ज्वाइनिंग नहीं दी थी, हम लोगों को टाल दिया था। लेकिन अब हम ये चाहते हैं कि ये जो यहाँ के भ्रष्ट अधिकारी बैठे हुए हैं, इनको जो है या तो इनको निकाला जाए, और या अगर नहीं निकाला जाता उनका नाम चिन्हित किया जाए ना, क्योंकि ये अधिकारी कैसे अधिकारी हैं कि जो इस तरह का घोटाला करते हैं, उसके बाद भी इनको जो है कोई दंड या कोई ऐसा प्राविधान नहीं है कि इनको यहाँ से निकाला जाए या हटाया जाए इस पद से। आज भी वो बैठे हैं घोटाला करने के बाद। तो हमारी जो मूल चयन सूची है उसको जो है पूरी सार्वजनिक की जाए, और सार्वजनिक करने के बाद हमारे भाई बहन माइग्रेट करने वाले हैं उनको माइग्रेट किया जाए। माइग्रेट करने के बाद जो हमारे OBC SC का 27, OBC का 27%, SC का 21% वो पूरा दिया जाए, क्योंकि हमको पूरा आरक्षण नहीं मिला है, इसी वजह से हम लोग यहाँ बैठे हैं। और हम योगी जी से ये मांग कर रहे हैं कि हमारी जो लिस्ट है, जो हमारी सुप्रीम हाई कोर्ट का जो आदेश है उसका पालन किया जाए और जल्द से जल्द पालन किया जाए। हम लोग 4 साल से परेशान हो चुके हैं, उसके बावजूद भी आज भी हम लोग 4 दिनों से यहाँ धरना दे रहे हैं, कोई सुनवाई होने वाली अभी नहीं है।
मैं सबसे पहले मैं बताना चाहती हूँ, मैं सोना राजपूत कन्नौज डिस्ट्रिक्ट से हूँ। तो बहुत ही हमारा साफ़ सुथरा ऑर्डर है, इसमें आरक्षण का पालन नहीं किया गया है। इससे पहले हमारी लिस्ट आई थी जो कि योगी जी के संज्ञान में आई थी, लेकिन किसी कारणवश सिंगल बेंच से थोड़ा सा पेच फंसा हुआ था, पर फिर भी हम लिस्ट बहाली के लिए अपना धरना प्रदर्शन कर रहे हैं लगातार, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही थी। लगातार बोला जा रहा था कि आपका केस कोर्ट में फंसा हुआ है तो उसके बगैर हम नहीं कर सकते हैं। लेकिन अब बहुत ही साफ़ सुथरा डबल बेंच का ऑर्डर आया है, हम लोगों के पक्ष में आया है। 13 तारीख को आया था, आज 23 तारीख हो गई है। उतने समय में इनको कर लेना चाहिए था, लेकिन जो किसी भी जो लिस्ट हमारी रिवाइज़ होगी ना, तो इसमें कुछ जो जनरल वर्ग के हैं वो बाहर होंगे, तो उन्हीं को समायोजित करने के चक्कर में ये समय लग रहा है। लेकिन मैं सरकार से यही कहना चाहती हूँ कि उनको आप समायोजित करिए, किसी भी तरीके से करिए, उनका कोई दोष नहीं है। लेकिन जो हमारी जगह है पहले लिस्ट में है, वो आप लिस्ट जारी करिए और जल्द से जल्द हमारा समाधान करिए, हमें नियुक्ति प्रदान कीजिए, क्योंकि 4 साल से हम ये मानसिक प्रताड़ना झेल रहे हैं, अब हमारे बस का नहीं है। और अधिकारी हमेशा ही ये बरगलाने की कोशिश करते हैं। योगी जी की कोई गलती नहीं, वो हमेशा संज्ञान में लेते हैं, बस इसीलिए इन पर हमें भरोसा नहीं है। जब तक कि हमारा काउंसिलिंग शेड्यूल नहीं जारी हो जाता है, जब तक कि हमें नियुक्ति की डेट नहीं मिल जाती है, हम यहाँ से नहीं जाएंगे।
आज हमारा चौथा दिन है और सरकार से यही मांग है सर कि हम लोग को जल्द से जल्द जिला आवंटन करके हम लोग का नया शेड्यूल जारी करके हम लोग को अपने विद्यालय पहुंचाया जाए। आज पिछले 6 साल से लगभग हम लोग धरना कर रहे हैं और ये धरना अब सर निंदनीय लग रहा है, हम लोग को खुद शर्म लग रहा है कि इतने दिन से धरना करें, हम लोग मांगों को हम लोग पूरा नहीं किया जा रहा है। और ये अधिकारी जो है हम लोग को हमेशा ऐसे घोटालेबाज ही है ये लोग। अभी आरक्षण घोटाला के बावजूद भी इनका नाम सामने नहीं आया है। हम लोग चाहते हैं कि इनका नाम सामने आए, फिर भविष्य में किसी के साथ ऐसा खिलवाड़ न किया जाए। हम लोग के साथ इतनी बड़ी मजाक कर दिया गया, मतलब इस भर्ती का कचरा बना के लोग रख दिए।
मतलब अब यही काम रह गया, टेट, सुपर टेट, बीएड करके अब हम लोग धरना करें, यही हम लोग का काम है। आज लखनऊ के गलियों गलियों में हम लोग भटक रहे हैं, कभी इधर जा रहे हैं इको, अभी हम लोग देखिए इको गार्डन के लिए गाड़ी आ गई, कभी इको गार्डन जाएँ, कभी इधर भटके, कभी इधर भटके। इसलिए सरकार से यही मांग है हम लोग को जल्द से जल्द विद्यालय आवंटन करके जल्द से जल्द भेजा जाए सर, यही और कुछ नहीं कहना।
लखनऊ से cnews संवाददाता उमेश विश्वकर्मा की रिपोर्ट। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए cnews Bharat.